हेलो नव्या, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? Am I audible? Okay, good evening. Am I audible? आवाज़ आ रही है मेरी? एक बार बताना। चलो शुरू करते हैं आज का session. Welcome to Exam Insight. कैसे आप लोग? रिवीजन करेंगे पिछले हफ्ते का जो हमने सवाल किए डेली के। ये रिवीजन अक्टूबर के पहले वीक का। आज का पहला सवाल देखो। पहला सवाल है ये, एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी, इसके वाइस प्रेसिडेंट अभी कौन बने हैं? ठीक है, देखो इसका सही जवाब क्या है? भार्गव दास गुप्ता। देखो अभी सेशन अभी शुरू हुआ है, मैं आपको बताता हूँ कि ये सेशन अभी थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा क्योंकि आज सवाल करने हैं ज़्यादा ज़्यादा सवाल करने हैं, लगभग 60 से 70 सवाल आज हम करेंगे, क्योंकि सवाल इसलिए बड़े हैं क्योंकि आपका रिवीजन करने के लिए। रीज़न क्या है इसके लिए? क्योंकि एशियन गेम्स और नोबेल प्राइज़, नोबेल प्राइज़ और एशियन गेम्स के वजह से सवाल मुझे और बढ़ाने पड़े ताकि रिवीजन हो सके। ठीक है, चलो इसका सही जवाब क्या बोला आपने? Bhargav Das Gupta. Asian development bank, इसके चीफ कौन है? Masatsugu Asakawa. Asian development bank, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? फिलीपींस में, मनीला में है, जो बना था 1967 में। Urjit Patel, AIIB, Asia investment infrastructure bank, इसके वीपी है। अनिल किशोर, ये किसके वीपी है? ये वीपी है अनिल किशोर इसके किसके वीपी है, किसी को पता है? अनिल किशोर वीपी किसके है? बोलो, कमेंट करो, अनिल किशोर किसके वीपी है? इंदरमीत गिल वर्ल्ड बैंक के चीफ इकोनॉमिस्ट है। क्या समझे? चीफ इकोनॉमिस्ट। वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट कौन है? वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट है अजय बांगा। देखो ये सवाल क्या है, कह रहे हैं दूसरा सवाल, भारत का लाइट हाउस फेस्टिवल अभी कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है? ठीक है, देखो इसका सही जवाब क्या है, ये ऑर्गेनाइज किया गया है गोवा में। अगर मैं ऑप्शन को डिस्कस करूँ, हरियाणा, यहाँ पे कौन सा मेला होता है? सूरजकुंड मेला अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। मुंबई में काला घोड़ा फेस्टिवल, एलिफेंट फेस्टिवल। गुजरात में माधोपुर मेला, माधोपुर मेला और मोदेरा फेस्टिवल यहीं पे हुआ था। देखो अगला सवाल, ये सवाल है उन्नीसवें, ये एडिशन उन्नीसवां एशियन गेम्स 2023 का, ठीक है, इसमें भारत को मिला पहला गोल्ड किस इवेंट में? ठीक है, ये इवेंट है horse riding. Horse riding event में भारत को मिला पहला मेडल, समझे। शूटिंग में, हॉकी में, क्रिकेट में, सब में भारत को मेडल मिल चुका है। आप यहाँ पे देख रहे हो आज, आज की, आज के डेट तक भारत के पास मेडल कितने हैं? एक सौ छह, एक सौ छह मेडल है भारत के पास, समझे। ये है गोल्ड 28, ये है सिल्वर 37 और ये है ब्रॉन्ज। ये है एशियन गेम्स का फिगर है 28, 37, 41। आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि सिल्वर मेडल कितने मिले हैं या ब्रॉन्ज मेडल कितने मिले हैं। ये है 1 2 4, 1 2 4 किसमें है? टोक्यो ओलंपिक में भारत को मेडल मिले थे, एक गोल्ड मिला था, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज मिले थे। आगे है ये टोक्यो पैरा ओलंपिक, इसमें पांच गोल्ड मिले थे, आठ सिल्वर मिले थे और छह मिले थे ब्रॉन्ज। यहाँ पे नीचे देखो ये है कॉमनवेल्थ गेम्स, ठीक है, इसमें भारत को मिले थे बाईस गोल्ड मिले थे, सोलह सिल्वर और तेईस ब्रॉन्ज। ये आपको पता होना चाहिए। मोर देन हंड्रेड नव्या, यस, भारत को मिले मोर देन हंड्रेड। और ये पूरे एशियन गेम्स के इतिहास में जब एशियन गेम्स शुरू हुआ 1951 में, पहली बार भारत ने हंड्रेड प्लस आंकड़ा क्रॉस किया है। आज का देखो अगला सवाल क्या है, ये आर्चरी में गोल्ड मेडल मिला है कंपाउंड इवेंट में, किसको मिला है? देखो आर्चरी में गोल्ड मेडल मिला है भारत को, ये सच बात है, ठीक है, पर इसका सही जवाब क्या है? बोथ। देखो मेल में भी मिला है और फीमेल सेक्शन में भी भारत को मिला है, वो भी कंपाउंड राउंड में। ज्योति सुरेखा वेन्नम, अदिति स्वामी और परनीत कौर, ये आपको पता होना चाहिए। अभिषेक वर्मा, ये लेजेंड आर्चरी प्लेयर है भारत के। ओजस देवताले यंगेस्ट लेजेंड, ये यंगेस्ट प्लेयर है भारत के। और प्रथमेश जावकर, जो अभी जो हमारा सेशन हुआ था पिछले वीक का, उसमें इनका नाम आया था, उन्होंने उस वक्त मेडल जीता था। रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले, देखो रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले, उन्होंने जीता है गोल्ड, किसमें? टेनिस में। आज का बहुत सेशन धमाकेदार होने वाला है और इसमें आपका रिवीजन बहुत बहुत अच्छा होने वाला है। अगला सवाल देखो, ये सवाल है, एक बॉर्डर डिस्प्यूट है किसमें? मेघालय और को किस राज्य के साथ जो बहुत वायलेंट हो गया सितंबर 2023 में। इसका सही जवाब क्या है? ये आसाम के साथ, आसाम के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट है, ठीक है। किसके साथ? मेघालय और आसाम के बीच में बॉर्डर बॉर्डर डिस्प्यूट था, ये थोड़ा सा वायलेंट और हो गया। देखो एक एक्ट है AFSPA act, arm force special power act, ये कहाँ कहाँ पे लागू है आपको पता होना चाहिए। ये आसाम में है, आपको पता होना चाहिए ये जम्मू कश्मीर में है, आपको पता होना चाहिए नागालैंड में है, ठीक है। नेक्स्ट ये सवाल है, इकतीसवीं meeting of northern regional council ये कहाँ पे आयोजित की गई थी? देखो इसका सही जवाब क्या है? देखो इसका सही जवाब क्या है? पंजाब। पंजाब की सीएम कौन है? पंजाब के सीएम भगवंत मान। आसाम, यहाँ पे नॉर्मली नॉर्थ ईस्ट की काउंसिल मीटिंग होती है। अरुणाचल प्रदेश के सीएम कौन है? पेमा खांडू। मेघालय के सीएम कौन है? कोनाड संगमा। आगे ये देखो joint military exercise, joint military exercise है संप्रीति, ये एक्सरसाइज अभी किस देश के बीच में अभी हुई है, ठीक है। देखो ये मैंने आपको पहले भी करवाया था, इसकी पूरी की पूरी शीट आपको दी थी स्लाइड के तौर पे। इसका सही जवाब क्या है? संप्रीति एक्सरसाइज होती है इंडिया और बांग्लादेश के बीच में। मैंने आपको ये बताया था, ये सवाल भी आ सकता है, भारत और नेपाल के बीच में कौन सी एक्सरसाइज होती है? सूर्य किरण एक्सरसाइज। इंडिया चाइना के बीच में कौन सी एक्सरसाइज होती है? हैंड इन हैंड एक्सरसाइज, समझे। आगे देखो अगला सवाल है ये, क्वाड फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग अभी कहां पे आयोजित की गई थी सितंबर 2023 में? ये वो जगह है यहाँ पे यूनाइटेड नेशन का भी हेडक्वार्टर है, ये वो जगह है जहाँ पे यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की मीटिंग हुई थी, ये वो जगह है जहाँ पे यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है, क्या इसका सही जवाब? इसका सही जवाब है न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क में हुई थी क्वाड की मीटिंग, समझे। ब्राजील, देखो पहले न्यूयॉर्क की बात करते हैं, न्यूयॉर्क मतलब यूएसए, यहाँ पे जी ट्वेंटी दो हज़ार छब्बीस होने वाला है। ब्राजील जी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस होने वाला है। कजाकिस्तान एससीओ दो हज़ार चौबीस होने वाला है। इटली जी सेवन दो हज़ार चौबीस होने वाला है। यहाँ पे देखो ज्योतु, प्रथम, नव्या करेक्ट आपका। ओके नेक्स्ट देखो सवाल आ गया 78 सेशन यूएनजीए का कहाँ पे हुआ था, ठीक है। ये इसमें सवाल क्या आता है, कौन सा नंबर का सेशन है, 78 सेशन है। ये क्या है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, ठीक है। ये कहाँ पे है, न्यूयॉर्क में है। इसका सही जवाब क्या है, न्यूयॉर्क। वॉशिंगटन डीसी ये वो जगह है जहाँ पे नासा का हेडक्वार्टर है, ये वो जगह है जहाँ पे आईएमएफ का हेडक्वार्टर है, ये वो जगह है जहाँ पे वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर है। जॉर्जिया जो एक स्टेट है किसका, यूएसए का, ये 3 सितंबर को क्या मनाएगा, सनातन धर्म डे। ये एग्जाम में सवाल जरूर आएगा, समझे। ये भाप लो कि कौन सा सवाल एग्जाम में आ सकता है। वेस्ट इंडीज मैंने जानबूझकर रखा है, वेस्ट इंडीज प्लस यूएसए दोनों मिलके अगले साल 2024 में क्या करने वाले हैं, 2024 में T twenty cricket world cup आयोजित करने वाले हैं West Indies plus USA. America भी उसमें पार्ट लेगा। अगला सवाल देखो, world lung day, world lung day किस दिन मनाया गया है, ठीक है। इसका सही जवाब क्या है, देखो इसका सही जवाब क्या है, वर्ल्ड लंग डे ये मनाया गया है 25 सितंबर को मनाया गया है वर्ल्ड लंग डे। यहाँ पे देखो 29 सितंबर, 29 सितंबर को क्या मनाया गया है, देखो पहले 27, देखो 27 को क्या, टूरिज्म डे, एक दिन आगे 28 को क्या, रेबीज डे, एक दिन आगे 29 को क्या, हार्ट डे, समझे, टूरिज्म, रेबीज, हार्ट, इस तरह से याद रखो 27, 28, 29। जो तू प्रथम करेक्ट है, ओके। ये सवाल है, recently professor Albus Dumbledore, professor Albus Dumbledore ये गुजर गए, ठीक है। कौन थे ये, कौन थे प्रोफेसर अल्बस डम्बलडोर? देखो ये थे एक्टर थे इन हैरी पॉटर। ये सवाल जरूर एग्जाम में आएगा, आपको जरूर दिखेगा। प्रोफेसर डम्बलडोर ये थे एक्टर इन हैरी पॉटर। आप यहाँ पे इमेज देख रहे हो, ठीक है। आपके लिए सवाल है, नेम ऑफ द लाइब्रेरियन कौन था ये, इनका नाम क्या है? ये तो लाइब्रेरियन है ना, क्या थे, कौन सा कैरेक्टर था इनका?
क्या इनका नाम? एनीवन? कुछ याद आ रहा है? बोलो, जल्दी बोलो। किसी के पास सवाल का जवाब नहीं है? देखो, अरे देखी नहीं कि आपने थ्री इडियट फिल्म? दुबे, दुबे जी, ये है दुबे, ठीक है, दुबे कैरेक्टर था इनका। ये अभी गुजर गए हैं। ये अपने आप में लेजेंड कैरेक्टर के, क्योंकि इनका फोटो देखते ही थ्री इडियट पिक्चर दिमाग में आता है। इनका रियल नाम क्या है? अखिल वर्मा, ठीक है। ये अभी गुजर गए, ये एक्टर थे थ्री इडियट में, ब्रिटिश एक्टर थे, ये भी गुजर गए। और एडोबी के को फाउंडर थे जॉन वर्नक, वो भी गुजर गए। नेक्स्ट देखो, ये देखो, मैं इस सवाल में ना लंग के सवाल में थोड़ा सा डिस्कशन करना चाहता था, इमेज गलत जगह पे गई थी। देखो यहाँ पे देखो, थोड़ा सा बारीकी से देखो, यह नजल कैविटी अपना नाक है, यह है फैरेक्स, यह है लैरेक्स और यह है ट्रैकिया। पहले आपको कुछ टर्म्स पता होने चाहिए। देखो ये फैरेक्स क्या है, इसको क्या बोलते हैं? गला, ठीक है। लैरेक्स इसको क्या बोलते हैं? वॉइस बॉक्स, साउंड बॉक्स भी बोल सकते हो, ठीक है। ट्रैकिया क्या है? ये वाइंड पाइप। उसके बाद ब्रोंकिया, ठीक है, ये सांस इधर से जाती है, ये जो इसको बोलते हैं ब्रोंकिया, ठीक है, ये है ब्रोंकिया, उसके ब्रांचेस होते हैं। अगर किसी को सांस लेने में तकलीफ होती है और बहुत भयानक रूप लेता है तो उसको बोलते हैं ब्रोंकियाटिस्ट। यहाँ पे ना ऐसा शेप लेती है, इसको बोलते हैं अल्वियोली। ये एग्जाम में सवाल पूछा गया था कि एयर ट्रांसफर, गैस ट्रांसफर का काम कौन करता है? एल्वियोली करता है लंग्स में। लंग्स क्या काम क्या रहता है? सिर्फ एयर प्यूरिफाई करना है। हार्ट का काम होता है ब्लड प्यूरिफाई करना। नेक्स्ट, उत्तराखंड गवर्नमेंट ने किरण ओके, कोई बात नहीं। देखो अगला सवाल, उत्तराखंड सरकार ने किसके साथ एमओयू किया है? देखो ये सवाल जरूरी है क्योंकि इन्होंने रोपवे के लिए एमओयू किया है, ठीक है। इसका सही जवाब क्या है? पोमा ग्रुप जो लंदन बेस है, पोमा ग्रुप जो लंदन बेस है उसके साथ करार किया है रोपवे के लिए। उत्तराखंड के गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। सीएम कौन है? पुष्कर सिंह धामी। जर्मनी के फुटबॉल के साथ किसने एमओयू किया है? महाराष्ट्र ने एमओयू किया है। स्पेन के फुटबॉल के साथ किसने एमओयू किया है? वेस्ट बंगाल ने किया है एमओयू। और यूएनएफपीए इन्होंने चैटबॉट लेके आए थे, कौन सा? जस्ट आस्क नाम का चैटबॉट लेके आए थे इन मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार के साथ इन्होंने टाइप किया था यूएनएफपीए ने। नेक्स्ट देखो ये सवाल क्या है, कौन से महिला जैवलिन थ्रोवर प्लेयर ने जीता है गोल्ड भारत के लिए in Asian Games? Asian Games में किसने गोल्ड जीता है? इन्वेंशन, ठीक है, आपका जवाब सही है। वेदांत करेक्ट, प्रथम करेक्ट। देखो इसका सही जवाब क्या है? अन्नू रानी ने जीता है भारत के लिए गोल्ड। आपको पता है नीरज चोपड़ा ने भारत को निराश नहीं किया है, लगातार कंसिस्टेंसी वो मेडल जीत के जीत आ, जीत रहे हैं। पिछला एशियन गेम्स में भी जीता था और इस एशियन में भी जीता है। पर ये सवाल अलग है, फीमेल कैटेगरी में किसने जीता है? अन्नू रानी ने। पारुल चौधरी ये एथलीट है, इन्होंने जीता है गोल्ड भारत के लिए। नीरज चोपड़ा ने जीता है गोल्ड भारत के लिए। दीपिका पल्लिकल ये स्क्वैश प्लेयर है, इन्होंने भी जीता है गोल्ड भारत के लिए। Next question, world heart day ये किस दिन मनाया गया है? वर्ल्ड हार्ट डे किस दिन मनाया गया है? इसका सही जवाब है 29 सितंबर। देखो यहाँ पे 27 को क्या है? टूरिज्म डे। 28 को क्या है? रेबीज डे। 25 को क्या है? लंग डे। समझे? नेक्स्ट वर्ल्ड रेबीज डे आया, रेबीज डे फिर से। वर्ल्ड रेबीज डे किस दिन मनाया गया है? इसका सही जवाब क्या मैंने बोला? 28 को रेबीज डे, 27 को टूरिज्म डे, 29 को हार्ट डे, 21 को इंटरनेशनल पीस डे। ठीक है, जैसे ये सवाल आया आपको तुरंत पता होना चाहिए नोबेल पीस प्राइज अभी किसको मिला है, ये सवाल आगे आ जाएगा। पर आपको अभी ये बताता हूँ, Gandhi peace prize, Gandhi peace prize मिला था गीता प्रेस को, जो वाराणसी बेस है। नेक्स्ट देखो ये सवाल है, देखो आज किसके सवाल ज्यादा मिलेंगे आपको, एशियन गेम्स और नोबेल के। देखो ये सवाल क्या कह रहा है, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस किया है, ठीक है, और गोल्ड जीता है भारत के लिए, किसमें? 50 मीटर राइफल पोजीशन इवेंट में। 50 मीटर के राइफल इवेंट में किसने जीता है भारत के लिए गोल्ड? इसका सही जवाब है सिफ्त कुमार समरा। सिफ्त कुमार समरा ने जीता है भारत के लिए gold in individual category. Avinash Sable, इन्होंने 3000 मीटर स्टीपल चेस चेस की कैटेगरी में जीता है भारत के लिए गोल्ड तेजिंदर पाल सिंह तूर, इन्होंने जीता है भारत के लिए गोल्ड। सब लोग गोल्ड है, ठीक है, किसमें? शॉर्ट पुट में, गोला फेंक उसको बोलते हैं शॉर्ट फुट, ठीक है। अदिति अशोक ये भारत की गोल्फर है, ठीक है, ये ओलंपिक में भारत को रिप्रेजेंट किया है। ये चौथी आई थी, फोर्थ पोजीशन पे आई थी ओलंपिक में, और इसमें इनको मिला था सिल्वर। इसमें से आपके बहुत सारे सवाल एग्जाम में फंसेंगे फंसेंगे। अगला सवाल देखो, वर्ल्ड मैरीटाइम डे किस दिन मनाया गया है? वर्ल्ड मैरीटाइम डे ये मनाया गया है 28 सितंबर को। देखो 28 सितंबर को मनाया गया है वर्ल्ड मैरीटाइम डे। 5 अप्रैल को नेशनल मैरीटाइम डे। उसके बाद 25 जून को क्या मनाते हैं? इंटरनेशनल सी फेरर डे, ठीक है। 8 जून को वर्ल्ड ओशन डे। के वेदांत प्रथम करेक्ट, आपका जवाब सही है, प्रथम करेक्ट। देखो अगला सवाल, अश्विन दानी अभी गुजर गए, अश्विन दानी गुजर गए, कौन थे ये? देखो ये थे एशियन पेंट के को फाउंडर, समझे, ग्रीन रेवोल्यूशनिस्ट थे। कौन? एम एस स्वामीनाथन, ये भी गुजर गए। आपको पता होना चाहिए जैसे ग्रीन रेवोल्यूशन एग्रीकल्चर कल्चर के लिए है, वैसे व्हाइट रेवोल्यूशन है, इसको मिल्क रेवोल्यूशन बोलते हैं, ठीक है। इसके कौन थे फादर? वर्गीस कुरियन। और मैंने आपको बताया था अमूल कहाँ पे है? गुजरात में है। फुल फॉर्म क्या है इसका? आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड, क्योंकि आनंद एक जगह का नाम है, वहां पे गांव है यहाँ पे। अडोबी के फाउंडर कौन है? जॉन वर्नॉक। एमएस पावर पॉइंट के को फाउंडर कौन थे? डे, डेनिस ऑस्टिन, ये भी गुजर गए। नेक्स्ट, इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे किस दिन मनाया गया है? इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे ये मनाया गया है, देखो ये कभी मनाया गया है? 30 सितंबर को मनाया गया है इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे। 21 फरवरी की बात करो, 21 फरवरी की बात करूं तो ये दिन मनाते हैं इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे। 23 अप्रैल की बात करूं तो ये क्या है? ये ये है English day, English language day. 14 सितंबर हिंदी लैंग्वेज डे। आपको बताना है, देखो मैं रुकता हूं यहां पे, आपको बताना है 27 फरवरी कौन सा लैंग्वेज का डे मनाते हैं? Yes yes Vedant, okay correct है, 27 फरवरी।
बोलो, मैं यहाँ पे रुक रहा हूँ। 27 फरवरी कौन से लैंग्वेज का डे मनाते हैं? हिंदी लैंग्वेज डे 14 सितंबर 1949 को एज ए हिंदी लैंग्वेज को अडॉप्ट किया गया था। बोलो 27 फरवरी कौन से लैंग्वेज का डे? एनीवन? ये है मराठी लैंग्वेज डे, क्योंकि इस दिन कुसुमाग्रज जी की जन्म जयंती होती है। आगे ये देखो नोबेल के ऊपर सवाल है। ये सवाल क्या कह रहा है? नोबेल प्राइज इन पीस किसने जीता है? नोबेल प्राइज इन पीस किसने जीता है? इसका सही जवाब है नरगिस मोहम्मदी ने जीता है नोबेल प्राइज इन पीस। ठीक है, ये बिलोंग करती है ईरान से। उसके बाद ऑप्शन डिस्कस करते हैं। ये मैं आपके शॉर्ट ट्रिक लिखता हूँ यहाँ पे, पी एच के, एम बी ए और डी के। ठीक है, आप आपके हिसाब से भी बना सकते हो, ये मैंने आपके लिए बनाया है। देखो पी एच के क्या है? फिजिक्स है, पी एच के पेरी ओगस्टिनी, फेरे क्रोजे और एलेन हुरियर। पी एच के फिजिक्स के लिए, मॉगवी बॉन्डी, लुइस ब्रूस और एलेक्सी इकिमोव, ये एम बी ए, ये किस लिए? केमिस्ट्री के लिए है। उसके बाद बच्चा कौन? डी के मेडिसिन के लिए है, कैटलिन कैरियो, ड्रूस वेस्टमैन, ये मेडिसिन के लिए है। देखो अगर सच्ची बात बोलूं, किसी के पास दम नहीं है सब नाम याद रखना। टॉपर से टॉपर भी ऐसे निमोनिक्स ट्रिक्स बना के ही याद रखते हैं, क्योंकि ये सवाल आएगा जरूर आएगा, एक मार्क के लिए आएगा, लेकिन इसको याद रखने के लिए इतना म-, इतना मशक्कत करना पड़ता है ना, तो पूछो मत। तो इसके लिए आप इस तरीके से आप आपके हिसाब से निमोनिक्स बनाओ या मेरा जो नो है इससे बनाओ, इससे भी आपका हो जाएगा। पर ये सवाल 100% आएगा आने वाले एग्जाम में, एक मार्क ये पक्का है, जो 5 लिखे हैं उसमें से आएगा आएगा। यहाँ पे देखो जॉन फोसे, ये लिटरेचर के क्षेत्र में इनको मिला है नोबेल। ये सब के सब 2023 के नोबेल विनर प्राइज, समझे, नोबेल प्राइज है। आगे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने 30 सितंबर को कौन से प्रोग्राम का अनावरण किया है, लॉन्च किया है? इसका सही जवाब क्या है? संकल्प सप्ताह इसका विमोचन किया है कभी? 30 सितंबर के दिन। पीएम विश्वकर्मा स्कीम, लखपति दीदी स्कीम, इनका अनावरण किया था 17 सितंबर 2023 के डेट पे। आपको एग्जाम में डेट भी पूछा जाएगा क्योंकि डेट इंपॉर्टेंट फैक्टर है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। देखो इसका सही जवाब क्या है? अ, संकल्प सप्ताह। आपको ये, ये डेट पता होना चाहिए, 23/9/2019 इस दिन आयुष्मान भारत योजना ये लॉन्च हुई थी, आयुष्मान भारत योजना लॉन्च हुई थी 23 सितंबर 2019 को। ये सवाल भी एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट, अभी कौन से देश ने दो एक से हराया किसको? पाकिस्तान को। इन क्वैश, स्क्वैश इवेंट में दो एक से हराया पाकिस्तान को। किसने? ये हराया ऑब्वियसली इंडिया ने, भारत ने हराया। चाइना में हैंगजो में क्या हो रहा है? एशियन गेम्स हो रहा है। साउथ कोरिया ने क्या जीता है? एशियन गेम जीता है हॉकी का। जर्मनी ने क्या जीता है? एफ I H hockey का वर्ल्ड कप जीता है 2023 का जो हुआ था भारत ने। हिस्टोरिक मेडल टैली, इस बार भारत ने कितने मेडल लेके आए? 100 प्लस, आज अभी का आंकड़ा है 107 तक का आंकड़ा है, ठीक है। और ये पूरे एशियन गेम्स के इतिहास में 100 प्लस भारत ने पहली बार लेके आए हैं। नेक्स्ट देखो, रोहन बोपन्ना एंड ऋतुजा भोसले, आपको एग्जाम में पूछेंगे कि ऋतुजा भोसले कौन सा स्पोर्ट्स खेलती है, तो आपको पता होना चाहिए इस सवाल से रिवीजन करके। देखो इसका सही जवाब क्या है? रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले कौन से खेल में भारत के लिए गोल्ड लेके आए हैं? जिन जिन लोगों ने भारत के लिए गोल्ड लेके आए वो सब लोग आपके एग्जाम में दिखेंगे आपको। क्या है इसका सही जवाब? ये बिलोंग करते टेनिस फील्ड से। हॉर्स राइडिंग में भारत ने जीता है गोल्ड 41 साल बाद। पहले गोल्ड मिला था दो हजार नाइनटीन एटी टू में मिला था, 1982 में भारत को हॉर्स राइडिंग में गोल्ड मिला था, उसके बाद अभी मिला है। क्रिकेट में भी गोल्ड मिला है महिला वुमन क्रिकेट टीम ने, और इंडियन ने भी जीता है मेंस वाले में, और स्क्वैश में भी जीता है। नेक्स्ट, 15 point winter action programme to combat क्या एयर पॉल्यूशन, ये किसने लॉन्च किया है? देखो इसका सही जवाब क्या है? देखो इसका सही जवाब क्या है? अरविंद केजरीवाल ने लॉन्च किया है पंद्रह fifteen point winter action programme. V K Saxena इसके एलजी है। बनवारीलाल पुरोहित ये है चंडीगढ़ के LG, that you should know, remember. Manoj Sinha Jammu Kashmir के एलजी है और बीडी मिश्रा लद्दाख के एलजी है। <clears throat> नेक्स्ट, शस्त्र रामानुजन अवार्ड 2023, शस्त्र रामानुजन अवार्ड 2023 अभी किसे दिया गया है? इसका सही जवाब है, देखो इसका सही जवाब क्या है? रुक्जियान जैंग, इसको मिला है शस्त्र रामानुजन अवार्ड। <clears throat> यहाँ पे देखो नीना गुप्ता को क्या मिला है? शस्त्र पे जहां पे हाथ रखता हूँ रामानुजन अवार्ड, रामानुजन अवार्ड मिला है किसको? नीना गुप्ता को। लुइस कैफ्रियल, इनको क्या मिला है? एबेल प्राइज मिला है।
ठीक है, ये मैथ्स के लिए दिया जाता है। और रामानुजन, ये है the legend Ramanujan, hardly Hardy और रामानुजन नंबर है ये 1729। इसकी बहुत स्पेशल बात है, ये पूरे संसार में, पूरे यूनिवर्स में ऐसा अकेला क्यूब है जिसका दो डिजिट का क्यूब सम करने के बाद ये नंबर मिलता है। एक का क्यूब प्लस बारह का क्यूब 1729 मिलेगा, नौ का क्यूब प्लस दस का क्यूब ये ऐड करके 1729 मिलेगा। ये अकेला ही एक नंबर है, सबसे छोटा नंबर है, सबसे छोटा नंबर है जिसका क्यूब हम दो फॉर्म में लिख सकते हैं। और ये भी है एक सात दो नौ, इसका सम किया उन्नीस आया, उसका रिवर्स किया कितना आया 91 आया, इसका मल्टीप्लाई किया तो ये भी सम कितना, मल्टीप्लाई कितना आ रहा है 1729। इसको बोलते हैं Ramanujan number. Next, press trust of India के चेयरमैन कौन बने हैं? पीटीआई के चेयरमैन कौन बने हैं? देखो इसका सही जवाब क्या है, के शांता कुमार बने हैं पीटीआई के चेयरमैन। अब यहाँ पे देखो रंजन प्रकाश देसाई, ये है पीसीआई के चेयरमैन। पीसीआई क्या है ये? Press council of India. Manish Desai ये किसके चेयरमैन है? PBI, PIB, press information bureau. उसके बाद गौरव त्रिवेदी किसके है सीईओ? प्रसार भारती के, प्रसार भारती के सीईओ है Gaurav Trivedi. Next, ASCI, advertising standard council of India, ठीक है, इसके चेयरमैन कौन बने हैं? देखो एएसआईसी के चेयरमैन कौन बने हैं? स्वागता गुप्ता बने हैं एएसआईसी के चेयरमैन। अब यहाँ पे देखो निखिल मालवीय ये किसके चेयरमैन बने हैं? पेंगुइन रैंडम हाउस के बने हैं। श्रीनिवास स्वामी किसके बने हैं? एबीएस, एबीएस मतलब एबीएस के बने हैं chairman. Audit bureau circulation Rahul Naveen ये किसके बने हैं? ईडी इंफोर्समेंट डायरेक्टर के चीफ बने हैं। रजनीश कुमार किसके बने हैं? माइक्रो मास्टर कार्ड इंडिया के चेयरमैन बने हैं। आर माधवन एफटीआई के चेयरमैन है, फिल्म टेलीविजन इन इसके जो इसका हेडक्वार्टर पूना में है। जया वर्मा सिन्हा किसके है? रेलवे बोर्ड के चीफ है, पहली महिला चीफ है ये। Next, FSSAI food safety standard authority of India, इसने एक एनिमल फूड एनिमल टैग दिया है। कौन से एनिमल को दिया है फूड एनिमल टैग? देखो इसका सही जवाब है मिथुन, ये एक, ये एक याक का प्रकार है, इसको मिला है फूड एनिमल का टैग। ये नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है। यहाँ पे देखो black buck Punjab, Haryana and Andhra Pradesh, उसका आपको पता होना चाहिए। देखो उसका पता होना चाहिए कि Indian elephant it is a state animal, कौन से राज्य के? देखो केरला, कर्नाटका, झारखंड, ओडिशा, ठीक है। क्लाउडेड लेपर्ड किसके स्टेट एनिमल है? मेघालय के। स्नो लेपर्ड हिमाचल प्रदेश के। फिशिंग कैट किसके है? वेस्ट बंगाल के, समझे। नेक्स्ट, कौन से क्रिकेट टीम ने टॉप किया है in all format, test, T twenty, one day? देखो इसका सही जवाब क्या है? भारत ने टॉप किया है इन ऑल फॉर्मेट, ये सवाल अब तक रटा होगा आपको। नेक्स्ट, दुनिया का सेकेंड लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल ये कहाँ पे है? ठीक है, लार्जेस्ट तो है अंगोर वाट टेम्पल जो है कंबोडिया में है, ठीक है। सेकेंड लार्जेस्ट कहाँ पे है? यूएसए में है। कौन सा टेम्पल है? स्वामीनारायण टेम्पल। नेक्स्ट, ये देखो भारत का 54 टाइगर रिजर्व कौन सा है? वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, ये 54 नंबर का टाइगर रिजर्व है, यहाँ पे मैंने मार्क किया, ठीक है। कहाँ पे है ये? ये है मध्य प्रदेश में है, 54 नंबर का टाइगर रिजर्व। आपको पता होना चाहिए, ये मैंने आपको बार-बार रिवीजन किया है। केमॉन, काजीरंगा, मानस, ओरांग, नामेरी, मध्य प्रदेश, अ, ठीक है। उत्तर प्रदेश का दीपार, दुधवा, पीलीभीत, अमनगढ़ और रा, रानीपुर टाइगर रिजर्व। राजस्थान क्या बताया था? M K, M K S R, Mukundra hill, M S R R, M S R R, M S R R क्या है ये? मुकुंदरा हिल, सरिस्का, रणथंभौर और रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व। नेक्स्ट, भारत ने किस खेल में, किस खेल के इवेंट में, यस यस वेदांत करेक्ट है, पन्ना टाइगर रिजर्व, वहां पे 7 टाइगर रिजर्व है टोटल मध्य प्रदेश में। देखो ये सवाल देखो, भारत ने 41 साल बाद एशियन गेम्स में गोल्ड जीता है, ठीक है, किस इवेंट में? इसका सही जवाब है हॉर्स राइडिंग के इवेंट में जीता है भारत ने गोल्ड आफ्टर 41 इयर्स। ये सवाल एग्जाम में आने वाला है। नेक्स्ट, वैसे तो सब सवाल एग्जाम में आ सकते हैं, अगर ये सवाल नहीं आया तो डिस्कशन तो आएगा आएगा जो मैं कर रहा हूँ, इसलिए डिस्कशन बहुत बारीकी से सुनिए। ये सवाल देखो, उड़ीसा असेंबली की पहली महिला स्पीकर कौन बनी है? उड़ीसा असेंबली की पहली महिला स्पीकर बनी है, इनका सही जवाब है प्रमीला मलिक। यहाँ पे देखो पहला ऑप्शन मीरा कुमारी, मीरा कुमारी ये बनी है, मीरा कुमारी क्या बनी है? पहली वुमन स्पीकर भारत की पहली महिला स्पीकर पार्लियामेंट में इंदिरा गांधी पहली महिला प्रधानमंत्री, आनंदी गोपाल जोशी भारत की पहली महिला डॉक्टर, सुरेखा यादव भारत की पहली लोको पायलट जिसने ट्रेन चलाई है, Sucheta Kripalani Indian National Congress की ये अध्यक्ष थी जब भारत स्वतंत्र हुआ था, और भारत की पहली महिला चीफ मिनिस्टर सरोजिनी नायडू भारत की पहली महिला गवर्नर। नेक्स्ट, 25वीं एनिवर्सरी अभी कौन से कंपनी ने अभी मनाई है? इसका सही जवाब क्या है? ये मनाई गूगल ने। ये सवाल भी एग्जाम में आने लायक है क्योंकि गूगल बना था 1998 में और लैरी पेज, सर्जी ब्रिन इसके फाउंडर है। याहू ये बना था 1994 में, अभी कहाँ पे है ये पता नहीं है। एप्पल जो बना था 1976 में और माइक्रोसॉफ्ट बना था 1975 में। माइक्रो पॉल एलन और स्टीव बिल गेट्स इसके फाउंडर थे। ये 75 है। नेक्स्ट, ये सवाल मैंने आपको इसके लिए होमवर्क के लिए दिया था। ये सवाल क्या था? इंडियन फिल्म कौन सी है जो ऑफिशियल ऑस्कर एंट्री मिली है 2024 के लिए? इसका सही जवाब क्या है? 2018 एवरीवन इज हीरो। देखो ये 2018 की फिल्म नहीं है, 2022-23 में आई थी, लेकिन इसका नाम है 2018 एवरीवन इज हीरो, समझे? नेक्स्ट देखो ये सवाल है, भारत ने जीता है गोल्ड किसमें? 25 मीटर टीम इवेंट में। ये 25 मीटर वाला टीम इवेंट है, किसमें जीता है गोल्ड? इसमें पिस्तौल इवेंट में जीता है भारत ने गोल्ड। जो आप चार ऑप्शन देख रहे हैं, शूटिंग, डबल ट्रैप, क्रिकेट, इसमें भी जीता है Bharat gold. Next, M S Swaminathan गुजर गए, ये किस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं? ये सवाल मैंने अभी पिछले भी डिस्कशन करवाया, फिर से देखो। ग्रीन रेवोल्यूशनिस्ट थे ये M S Swaminathan. White revolution कौन थे? Verghese Kurien. सिल्वर रेवोल्यूशन, देखो ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर कौन थे? M S Swaminathan. White revolution के फादर कौन थे? वर्गीस कुरियन। सिल्वर रेवोल्यूशन के फादर कौन थे? फादर फीमेल थी, कौन? इंदिरा गांधी। और ब्राउन रेवोल्यूशन इसके फादर कौन थे? Hiralal Chaudhary. Next, rank of India in global innovation index, नवाचार सूचकांक 2023 में भारत का स्थान क्या है? भारत का स्थान इसमें 40। पूरे भारत में, भारत के पूरे राज्य में इनोवेशन के मामले में कौन सा राज्य अच्छा करता है? कर्नाटका। भारत की 80 रैंक किसमें है? पासपोर्ट इंडेक्स में 80 रैंक है भारत की। 67 रैंक किसमें है भारत की? एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में भारत की रैंक है 67। 108 किसमें है? इलेक्ट्रल इंडेक्स में भारत की रैंक 108 है।
नेक्स्ट, कौन सी यूनिवर्सिटी ने टॉप किया है इन वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग? ये पूरे भारत की यूनिवर्सिटी में किसने टॉप किया है? इसका सही जवाब क्या है? आईआईएससी बेंगलोर ने टॉप किया है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में among all Indian university. Top किसने किया ओवरऑल? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जो लंदन बेस है। आईआईटी मद्रास, नीति आयोग का जो रैंकिंग होता है इसमें टॉप किया आईआईटी मद्रास ने। आईआईटी बॉम्बे ये 149 रैंक पे है और ओवरऑल रैंकिंग में टॉप किया है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में आईआईटी मद्रास ने टॉप किया है इन अमंग इंडियन यूनिवर्सिटी। ठीक है, 149 रैंक है इसका और क्यूएस रैंकिंग में। नेक्स्ट, ये देखो, ये सवाल क्या पूछ रहा है, इंडियन शूटर कौन थे जिन्होंने गोल्ड जीता है double trap in Asian Games? देखो ऑप्शन है ना, आपको ऑप्शन ऐसे नहीं आएंगे, मैंने आपके रिवीजन के लिए ऐसे ऑप्शन फ्रेम किए हैं। आपको पूछ सकते हैं पृथ्वीराज तोंडम कौन है या कैनम चेनम कौन है, जोराई सिमक कौन है। इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन ए, ठीक है, पृथ्वीराज तोंडम, कैन चेनाई और जोरावर सिंह। ये डबल ट्रैप इवेंट में जीता है भारत के लिए गोल्ड। रोहन बोपन्ना, ऋतुजा भोसले टेनिस में दिया है गोल्ड। स्वप्निल कुसले, ऐश्वर्या प्रताप और अखिल शिवराम इन्होंने जीता है किसमें? 50 मीटर इवेंट में, शूटिंग के इवेंट में जीता है भारत के लिए गोल्ड। सरबजीत शिवा, सरबजीत सिंह, शिवा नरवाल, अर्जुन सिंह चीमा इन्होंने जीता है भारत के लिए गोल्ड। किसमें? 10 मीटर शूटिंग इवेंट में जीता है गोल्ड, इसलिए इसके मायने बहुत बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट, फाइव आईएस कंट्री किसे बोला जाता है? फाइव आईएस कंट्री किसे बोला जाता है? क्योंकि जब कनाडा का और इंडिया का अभी क्लैश चल रहा है, इसमें फाइव आईज का इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि ये अभी न्यूज़ में आया है। क्योंकि उसमें कौन-कौन है? यूएसए है, यूके है, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है और न्यूजीलैंड है। पहला ऑप्शन देखो, डिस्कशन ऑप्शन का इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, ये क्वाड कंट्री है। क्वाड कंट्री 23 की कहाँ पे हुई थी मीटिंग? न्यूयॉर्क में। क्वाड 24 की मीटिंग कहाँ पे होगी? भारत में। इंडिया, सऊदी अरेबिया, यूएसए और UAE, India, Saudi Arabia, USA, UAE, ये क्वाड, इसको 2 बोलते हैं, क्वाड 2, ठीक है। इंडिया, इजराइल, यूएई और यूएसए, इसको बोलते हैं I two U two, India, Israel और यूएसए और यूएई। ये एक अपने आप में एक संगठन है जो काम करते हैं वर्ल्ड लेवल पे। ये सवाल देखो, अगला सवाल, गोल्ड मेडल जीता है 10 मीटर पिस्तौल इवेंट में। 10 मीटर पिस्तौल इवेंट में किसने जीता है गोल्ड भारत के लिए? इसका सही जवाब क्या है? सरबजीत सिंह, शिवा नरवाल और अर्जुन सिंह चीमा, इन्होंने जीता है 10 मीटर इवेंट में भारत के लिए गोल्ड। इन्होंने जीता है स्वप्निल कुसले, ऐश्वर्या प्रताप, अखिल ने जीता है किसमें? 50 मीटर इवेंट में जीता है।
उसके बाद रोहन बोपन्ना, ऋतुजा भोसले टेनिस में, पलक गुलिया, ईशा सिंह, पलक गुलिया ने जीता है सिल्वर मेडल एंड ईशा सिंह ने, देखो पलक गुलिया ने जीता है गोल्ड भारत के लिए और ईशा सिंह ने जीता है क्या, सिल्वर भारत के लिए। ये एक एथलीट है, ठीक है। नीरज चोपड़ा और अविनाश साबले, नीरज चोपड़ा ने भारत के लिए दिया है गोल्ड जैवलिन थ्रो में, अविनाश साबले ने जीता है भारत के लिए गोल्ड किसमें, स्टीपल चेस में 3000 मीटर के। कौन से देश का पहला कार्टोग्राफी म्यूजियम अभी कहाँ पे खोला गया है? इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है, देखो इसका सही जवाब है मसूरी। ये कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। हैदराबाद की बात करूँ तो यहाँ पे सलार जंग म्यूजियम है। उसके बाद न्यू दिल्ली की बात करूँ तो यहाँ पे कौन सा म्यूजियम है? इंडियन म्यूजियम है। कोलकाता की बात करूँ तो यहाँ पे नेशनल म्यूजियम है। मुंबई की बात करूँ तो यहाँ पे छत्रपति शिवाजी महाराज म्यूजियम है। इसको पहला नाम था Prince of Wales museum. Next, दुनिया का आठवां कॉन्टिनेंट महाद्वीप ये कौन सा बना है? इसका सही जवाब क्या है? जिलांडिया, ये बना है आठवां महाद्वीप। ऑस्ट्रेलिया की बात करूं तो ये सबसे छोटा महाद्वीप है, ये आपको पता होना, होना चाहिए। नेक्स्ट देखो ये सवाल क्या कह रहा है, टाटा एडवांस सिस्टम के चेयरमैन अभी कौन अपॉइंट किए हैं? टाटा एडवांस सिस्टम के चेयरमैन कौन अपॉइंट किए हैं? देखो हम्म, हम्म, हम्म। देखो इसका सही जवाब क्या है? बनमाली अग्रवाल ने बने हैं टाटा एडवांस सिस्टम के चेयरमैन। एन चंद्रशेखर ये टीसीएस, टाटा, एयर इंडिया के चेयरमैन है, समझे। उसके बाद टीवी नरेंद्रम टाटा स्टील के, टाटा स्टील के सीईओ है, ठीक है। विल्सन कैंपबेल एयर इंडिया के सीईओ है और के कृतिवासन ये है सीईओ टीसीएस के, Tata consultancy service. Next, Kantar brands के अनुसार मोस्ट ट्रस्टेड इंडियन ब्रांड कौन सा बना है? इसका सही जवाब क्या है? देखो इसका सही जवाब है टीसीएस। देखो आज ज्यादा सवाल करने हैं इसलिए मैं थोड़ा सा स्पीड लेके चल रहा हूं। आप अगर आपको नहीं समझा तो उसके बाद आप फिर से आपके पास रिकॉर्डिंग रहेगा, आप रिकॉर्डिंग वीडियो आप फिर से देख लेना। देखो इसका सही जवाब क्या है? कंटार ब्रांड्स के अनुसार मोस्ट ट्रस्टेड ब्रांड ये कौन सा है? टीसीएस। एप्पल की बात करूं तो ये दुनिया का सबसे वैल्यूएबल ब्रांड है, ये दुनिया का है। भारत का कौन सा है? रिलायंस है वैल्यूएबल।
वैल्यूएबल और ट्रस्टेड में डिफरेंस है। एचपी ये ट्रस्टेड है दुनिया का, समझे? HDFC most trusted bank है इंडिया का। अगला सवाल देखो, एशियन गेम्स में भारत ने कितने मेडल जीते हैं? अभी इसका आंकड़ा है कितना? 106 का आंकड़ा, 106, 107 आंकड़ा है, ठीक है। कितना मिला है? 28, 37 और 41, ये मेडल मिले हैं भारत को, समझे? ये गोल्ड है, ये सिल्वर है, ये है ब्रॉन्ज। 7 मेडल किसमें मिले भारत को? टोक्यो ओलंपिक में। 61 मेडल किसमें मिले भारत को? कॉमनवेल्थ गेम्स में जो हुए थे बर्मिंघम में। 19 मेडल किसमें मिले थे भारत को? 19 मेडल मिले थे टोक्यो पैरा ओलंपिक में। आपको ये नंबर एग्जाम में पूछा जा सकता है। Next, second tiger reserve Bihar का कौन सा बना है? बिहार का सेकेंड टाइगर रिजर्व कौन सा बना है? आपके सामने ऑप्शन ऐसे सेट किए गए हैं कि आपको सवाल के साथ रिवीजन भी आपका हो सके। देखो, सेकेंड टाइगर रिजर्व है Kaimur wildlife sanctuary. This is the second wildlife sanctuary of Bihar. If I talk about the first tiger reserve of Bihar, Bihar का पहला टाइगर रिजर्व है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। उसके बाद ये कौन से नंबर का है? ये सेकंड नंबर का, ठीक है। वीरांगना टाइगर रिजर्व क्वेश्चन में हुआ था, ठीक है। ये चौपनवा टाइगर रिजर्व है भारत का। गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व ये 53 नंबर का है टाइगर रिजर्व, छत्तीसगढ़ में है। रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? राजस्थान में है। ये 52 नंबर का टाइगर रिजर्व है। श्रीवल्लीपुत्तूर मेघामला टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। ये भारत का 51 नंबर का टाइगर रिजर्व है। कमलांग टाइगर रिजर्व ये 50वां टाइगर रिजर्व है भारत का। ये किस में आता है? अरुणाचल प्रदेश में। आपको एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि match the pair, tiger reserve का नंबर और कौन सा टाइगर रिजर्व, इसलिए ये सवाल मैंने फॉर्म किया है। नेक्स्ट देखो, ये सवाल क्या है? Rank of India in world talent ranking में भारत की रैंक क्या है? देखो इसका सही जवाब क्या है? World talent ranking. पहले ऑप्शन एलिमिनेट करते हैं। 40वां रैंक कौन सा है? इनोवेशन में। 67 किसमें है? एनर्जी ट्रांजिशन में। वन, वन ट्वेंटी सिक्स किसमें है? पीस में। 161 किसमें है? प्रेस में। बचा कौन सा? 56। इसमें टैलेंट रैंकिंग में भारत के रैंक है 56। यह भी आपको पता होना चाहिए 108 रैंक भारत की किसमें है? इलेक्ट्रोलेट डेमोक्रेसी इंडेक्स में। 180 रैंक आखिरी पायदान पे भारत है किसमें? एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स में। और इसमें 80 नहीं लिखा मैंने, 80। 80 रैंक भारत की किसमें है? 80 रैंक भारत की है किसमें? पासपोर्ट इंडेक्स में। ये देखो ये सवाल, 3000 मीटर स्टीपल चेस में किसने जीता भारत के लिए गोल्ड? देखो इसका जवाब दो।
इसका जवाब दो मुझे। अभी तो आपने एशियन गेम्स आगे फॉलो नहीं किया, फिर भी आपके सब सवाल अभी सही हो गए, ये उम्मीद करता हूं मैं। ऑप्शन डी जो तू करेक्ट। अविनाश साबले ने जीता है 3000 मीटर स्टीपल चेस में जीता है गोल्ड। नीरज चोपड़ा जेवलिन थ्रो में जीता है गोल्ड। तेजिंदर पाल सिंह तूर इन्होंने जीता है गोल्ड भारत के लिए शॉर्ट पुट इवेंट में। अन्नू रानी जीता है भारत के लिए गोल्ड महिला कैटेगरी में जेवलिन थ्रो में। नेक्स्ट मिक्स डबल पेयर, ठीक है, one gold in squash in Asian Games. Mix double में गोल्ड मिला है स्क्वैश के इवेंट में जो हुआ एशियन गेम्स में। किसको मिला है गोल्ड? इसका सही जवाब है दीपिका पल्लिकल एंड हरिंदर पाल संधू, इनको मिला है गोल्ड। ये मिक्स डबल में मिला है, ठीक है। यहाँ पे देखो दीपिका कुमारी और अतानु दास, इनको गोल्ड तो नहीं मिला है, लेकिन ये आ, किस खेल से बिलोंग करते हैं? आर्चरी, और ये स्क्वैश से बिलोंग करते हैं। आपको यहाँ पे सतर्क होना पड़ेगा, जब ऑप्शन में दीपिका पल्लिकल और दीपिका कुमार दोनों ऑप्शन में हो तो बहुत सावधानी से स्क्वैश आए तो दीपिका पल्लिकल डालना है और अगर आर्चरी आए तो डालना है दीपिका कुमारी। रोहन बोपन्ना, ऋतुजा भोसले इन्होंने जीता है टेनिस में भारत के लिए gold. Next Nobel prize in medicine किसमें जीता है भारत ने? नोबेल प्राइज इन मेडिसिन, देखो ये सवाल पहले हो चुका है, आपके लिए रिवीजन के लिए मैंने आपको यहाँ पे रखा है। देखो नोबेल प्राइज इन मेडिसिन, इसको लिए क्या बताया मैंने, डी के या के डी आपके हिसाब से याद रखो, ठीक है। मैंने यहाँ क्या यहाँ पे लिखा के डी, मैंने देखा के डी, के कहाँ पे मिला, मुझे यहाँ पे मिला के, के भी यहाँ पे मिला, डी यहाँ पे मिला, सब बात खत्म। कैटरिन कैरियो और डेविड ड्यू विस्मैन है। मेडिसिन के क्षेत्र में भारत को मिला है नोबेल प्राइज। उसके बाद एमबीए, एमबीए किस में करना पड़ेगा? केमिस्ट्री में एमबीए करना पड़ेगा, ठीक है। केमिस्ट्री एम बी ए क्या है ये? मॉगी बोवांदी, ब्रूस और इकिमाओ, इनको मिला है किसमें? केमिस्ट्री के क्षेत्र में नोबेल। पीएचके क्या? पेरियोगिस्तिनी क्रॉस और एने हुरियर, इनको मिला है फिजिक्स के क्षेत्र में मेडल अपना नोबेल। नरगिस मोहम्मदी इनको मिला है पीस के क्षेत्र में। जॉन फोसे इनको मिला है लिटरेचर के क्षेत्र में। Next, who has been appointed new chief of Border Road Organisation? Border Road Organisation के नए चीफ कौन बने हैं? इसका सही जवाब क्या है? राघु रघु श्रीनिवास बने हैं, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के नए चीफ बने हैं। रश्मि शुक्ला ये ssc की चीफ है, ssc सीमा सशस्त्र बल। शीलवर्धन सिन्हा ये सीआईएसएफ के चीफ है। एम ए गणपति ये एनएसजी के चीफ है, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड।
नेक्स्ट एशियन गेम्स फिर से आ गया। देखो रिवीजन के तौर पे मैंने ऐसे सवाल बार बार रखे हैं क्योंकि आपका रिवीजन बार बार हो सके। इसका जवाब दो, शॉर्ट पुट में किसने जीता है भारत के लिए गोल्ड? शॉर्ट पुट में, ओके, शॉर्ट पुट में किसने जीता है भारत के लिए गोल्ड? जवाब दो जल्दी। Option B correct, okay, Pratham correct, Jyotu correct. Tajinder Singh Toor इन्होंने जीता है गोल्ड किसमें? शॉर्ट पुट इवेंट में। फिर से revision, Neeraj Chopra javelin throw, Annu Rani javelin throw, आपको ये एग्जाम में नहीं आएगा, एग्जाम में ये आएगा अनुरा जैवलिन थ्रो में किसने मेडल जीता है। आप नीरज चोपड़ा नाम ढूंढोगे आपको नीरज चोपड़ा नाम नहीं मिलेगा ऑप्शन में, क्योंकि एग्जाम को पता है नीरज चोपड़ा का नाम रटा हुआ है। Javelin throw Neeraj Chopra is equal to, ठीक है, आपको अन्नू रानी देंगे। और जिसने पढ़ा है अन्नू रानी को भी मेडल मिला है गोल्ड वाला, तो वो सवाल टिक करके उनको दो मार्क लेके जाएंगे। सेकंड में अविनाश साबले तीन हजार मीटर स्टीपल चेस इवेंट में जीता है gold. Next, world nature day किस दिन मनाया गया है? वर्ल्ड नेचर डे ये मनाया गया है कभी तीन अक्टूबर को मनाया गया है वर्ल्ड नेचर डे। यहाँ पे देखो वर्ल्ड नेचर डे, यहाँ पे लेता हूं वर्ल्ड नेचर डे, दो भी, ये भी नेचर डे है, ये भी नेचर डे है, पर इसमें अलग बात क्या है, ये अट्ठाईस जुलाई को मनाते हैं वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे और तीन अक्टूबर को मनाते हैं ओनली वर्ल्ड नेचर डे। चार अक्टूबर को वर्ल्ड एनिमल डे, पांच जून को world environment day. Next, MD और सीईओ साउथ इंडियन बैंक के अभी कौन अपॉइंट किए गए हैं? एमडी और सीईओ ये अपॉइंट किए गए हैं कौन? इसका सही जवाब क्या है? पी आर शेषाद्री। जो मैं आपके सामने छह ऑप्शन लेके आ रहा हूं, ये बहुत रिसर्च के साथ लेके आ रहा हूं, क्योंकि ये ऑप्शन इस तरह से सेट किए हैं जो रिसेंट अपॉइंटमेंट में, इसके हिसाब से रिसेंट अपॉइंटमेंट के बेस पे है सब के सब ऑप्शन। देखो इसका सही जवाब क्या है? पी आर शेषाद्री। देखो यहाँ पे आगे दिनेश कुमार खरा एसबीआई के चेयरमैन है, एस जानकीरमन आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर है, एपी होता ये फेडरल बैंक के कौन है? चेयरमैन है। अश्विनी कुमार ये है यूको बैंक के चेयरमैन है। रजनीश कर्नाटका ये चेयरमैन है बैंक ऑफ इंडिया के।
Next, which of the following governor government fetes nine ISRO scientist announce award of 2.25 crore. सवा दो करोड़ का अवार्ड फाइव अवार्ड दिया है इसरो के साइंटिस्ट को किस राज्य सरकार ने? इसका सही जवाब क्या है? तमिलनाडु राज्य सरकार ने दिया है सवा दो करोड़ का प्राइस इसरो के साइंटिस्ट को। अभी देखो यहाँ पे तमिलनाडु में एक जगह है कुलाशेखरपट्टनम, यहाँ पे इसरो का तीसरा लॉन्च पैड बनने वाला है। केरला में विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर है थुम्बा में, त्रिवेंद्रम में, और आंध्र प्रदेश में श्रीहरिकोटा है, श्रीहरिकोटा में इसरो का लॉन्च पैड है। गुजरात में क्या है? एसएसी, एसएसी का मतलब क्या है? Space application centre. Next, South East Asia का fast first high speed railway अभी किसने इनॉग्रेट किया है? साउथ ईस्ट एशिया का फास्टेस्ट रेलवे किसने इनॉग्रेट किया है? बोलो किसने किया इनॉग्रेट इसका? देखो इसका सही जवाब है इंडोनेशिया का वूश रेलवे। ठीक है, अगर मैं चाइना के मैग्लो ट्रेन की बात करूं तो दुनिया का सबसे फास्टेस्ट ट्रेन है। भारत का सबसे फास्टेस्ट ट्रेन है वंदे भारत, वंदे भारत 180 किलोमीटर पर आवर की इसकी, इसकी स्पीड है। और स्विट्जरलैंड का एक पैसेंजर ट्रेन है, इसकी लेंथ लगभग दो किलोमीटर के आसपास ये दुनिया का सबसे लॉन्गेस्ट ट्रेन है। नेक्स्ट, मालदीव प्रेसिडेंट इलेक्शन अभी हुआ, इसमें जीता कौन? ये प्रो चाइना लीडर है। भारत के लिए बुरी खबर है ये, पर ये जीते हैं। इसका सही जवाब क्या है? मोहम्मद मुइज़्ज़ू, ये जीते हैं इलेक्शन। शहाबुद्दीन चुप्पू ये बांग्लादेश के प्रेसिडेंट है, सब के सब प्रेसिडेंट है आपके सामने। रामचंद्र पौडेल ये है नेपाल के राष्ट्रपति। मिन स्यू ये है म्यांमार के राष्ट्रपति। आरिफ अलवी आपको पता होना चाहिए, ये है पाकिस्तान के राष्ट्रपति। रानिल विक्रमसिंघे ये है श्रीलंका के राष्ट्रपति। ली क्वांग ये है चाइना के, देखो चाइना के राष्ट्रपति पता आपको शी जिनपिंग, ये है प्रीमियर, प्रीमियर यहाँ पे बोलते हैं प्राइम मिनिस्टर को प्रीमियर बोलते हैं। और भारत में जब जी ट्वेंटी हुआ था तब शी जिनपिंग भारत में नहीं आए थे, इनके बदले ली क्वांग आए थे, समझे। नेक्स्ट, वर्ल्ड एनिमल डे किस दिन मनाया गया है? वर्ल्ड एनिमल डे किस दिन मनाया गया है? इसका सही जवाब है चार अक्टूबर को मनाया गया है वर्ल्ड एनिमल डे। तीन अक्टूबर को वर्ल्ड नेचर डे, उनतीस जुलाई को टाइगर डे, दस अगस्त को लायन डे, बारह अगस्त को एलिफेंट डे।
बाईस सितंबर को क्या? राइनो डे। उसके बाद चार दिसंबर को चीता day. Next, international day of non violence ये किस दिन मनाया गया है? देखो ये मनाया गया है दो अक्टूबर के दिन, अहिंसा दिन, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिन इस दिन मनाते हैं। दो अक्टूबर इसी दिन, दो अक्टूबर 1869 को महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था। आपको टाइमलाइन कुछ पता होना चाहिए। 1893 में महात्मा गांधी जी कहाँ पे गए थे? साउथ अफ्रीका में गए थे। 1915 में महात्मा गांधी जी भारत में आए थे, समझे? महात्मा गांधी भारत में आए और वहीं से प्रवासी भारतीय दिवस ये शुरू हुआ। क्यों? क्योंकि उस दिन महात्मा गांधी भारत में आए थे 1915 में, इसी इसी के याद में। 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी की हत्या हुई थी, नथुराम गोडसे ने महात्मा गांधी की हत्या की थी। 26 नवंबर संविधान दिन, 25 दिसंबर good governance day Atal Bihari Vajpayee ji का जन्मदिन होता है और 23 दिसंबर होता है किसान दिवस, चौधरी चरण सिंह इंजन का जन्मदिन होता है। नेक्स्ट, ग्लोबल इंडियन अवार्ड ये किसने जीता है? ग्लोबल इंडियन अवार्ड ये जीतने वाली पहली कौन है भारतीय? ये है सुधा मूर्ति, ठीक है। ये बहुत अच्छी लेखक भी है। और इंफोसिस इसके चेयरमैन कौन है? एन नारायण मूर्ति, ठीक है। अभी चेयरमैन नहीं है वो, अभी रिटायर हो गए। इंफोसिस के फाउंडर थे, इसकी वाइफ है ये, और ये बहुत अच्छी लेखक भी है और इनके लिखे हुए पुस्तक एग्जाम में आपको मिल, मिल, मिलते हैं। रुइजैंग जैंग इनको मिला है शस्त्र रामानुजन अवार्ड। वहीदा रहमान इनको मिला है कौन सा अवार्ड? दादा साहेब फाल्के अवार्ड। चेतना मारू को कौन सा अवार्ड मिला तो नहीं है, नॉमिनेट किया है किसमें? बुकर प्राइज के लिए। इनकी किताब कौन सी है? वेस्टर्न लेन। देखो आपको फिर से आया नोबेल प्राइज इन फिजिक्स, बोलिए नोबेल प्राइज इन फिजिक्स कौन सा ऑप्शन है सही? फिजिक्स में नोबेल प्राइज किसमें मिला है? फर्स्ट वाला, ठीक है, फर्स्ट में ही ये सेकंड वाला, पेरी ऑगस्टिनी, फेरी कॉस्टिन और एन ए हुलियर, पी ए पी एच के, ठीक है, मिला है नोबेल प्राइज। केमिस्ट्री में एमबीए क्या बोला मैंने? मॉगवी, ब्रूस और एलेक्सी, इसमें मिला है केमिस्ट्री के लिए। डीके, कैटनी कैरियो, ड्रू वेस्टमैन मेडिसिन के क्षेत्र में, नरगिस मोहम्मदी पीस के क्षेत्र में और जॉन फोसे लिटरेचर के क्षेत्र में। नेक्स्ट, लिटरेचर लिटरेचर के क्षेत्र में किसको मिला है?
नोबेल प्राइज जॉन फोसे, ठीक है, नरगिस मोहम्मदी पीस के क्षेत्र में। बाकी का मैंने आपको बताया, इसमें ये मेडिकल के क्षेत्र में, ये है फिजिक्स के क्षेत्र में, और पहला ऑप्शन है किसमें, केमिस्ट्री के क्षेत्र में। Next, vice admiral of Indian navy, ये बताना vice admiral of Indian navy कौन बने हैं? प्रथम शिवानी करेक्टेड, ओके। वाइस एडमिरल कौन बने हैं? देखो इसका सही जवाब क्या है, वाइस एडमिरल बने हैं तरुण सोबती। ये डेप-, उसको बोलते हैं डेप्यूटी बोल सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पे चीफ का उल्लेख, चीफ वर्ड का मेंशन करता हूँ। ये डेप्यूटी चीफ है। चीफ कौन है नेवी के? ये है आर हरि कुमार। नेवी चीफ कौन है? आर हरि कुमार। 4 दिसंबर को नेवी डे होता है। पहला ऑप्शन देखो वी आर चौधरी एयरफोर्स के चीफ है। 8 अक्टूबर को एयरफोर्स डे होता है। अगर मैं डेप्यूटी चीफ बोलूं एयरफोर्स के कौन है? अमरप्रीत सिंह, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मनोज पांडे किसके चीफ है? आर्मी के चीफ है। आर्मी डे कब होता है? 15 जनवरी को। एम वी सुचित्र कुमार ये है वाइस चीफ आर्मी के। इसे भी आपके एग्जाम में सवाल आ सकते हैं। ऐसा जरूरी नहीं कि सिर्फ आपको मेन चीफ ही पूछे, आपको डेप्यूटी चीफ भी पूछ सकते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट, आगे फिर से नोबेल प्राइज इन केमिस्ट्री किसको मिला है? नोबेल प्राइज केमिस्ट्री, केमिस्ट्री करना है तो एमबीए करना पड़ेगा, ठीक है। निमोनिक्स है ये, एमबीए करना पड़ेगा। कहाँ पे है? एमबीए। देखो एमबीए, समझे, इसका सही जवाब मिला आपको। फिजिक्स के लिए यहाँ पे फिजिक्स में फिजिक्स दिख रहा है आपको, पी दिख रहा है, एच दिख रहा है, के दिख रहा है, फिजिक्स, ठीक है, के भी आ रहा है। डी के पीस मेडिकल के क्षेत्र में, नरगिस मोहम्मदी किसके क्षेत्र में? पीस के क्षेत्र में, और जॉन फोसे लिटरेचर के क्षेत्र में। नेक्स्ट, वर्ल्ड टीचर डे किस दिन मनाया गया है? वर्ल्ड टीचर डे किस दिन मनाया गया है? इसका सही जवाब है 5 अक्टूबर को वर्ल्ड टीचर डे मनाया गया है। एक महीना पहले 5 सितंबर नेशनल टीचर डे, 11 नवंबर नेशनल एजुकेशन डे, ठीक है। 24 जनवरी, इसमें दो डे होते हैं, एक वर्ल्ड एजुकेशन डे भी होता है और साथ ही साथ नेशनल गर्ल चाइल्ड डे भी होता है। 15 October world student day, APJ Abdul Kalam ji का जन्मदिन होता है। 9 जुलाई नेशनल स्टूडेंट डे।
समझे? नेक्स्ट सवाल फिर से आएगा ये, किसने जीता gold in 5000 metre track field athlete event में? एथलीट इवेंट में 5000 के इवेंट में किसने जीता गोल्ड? देखो ऐसे ऑप्शन मिले तो आप इसमें जो मैंने आपको बताया इसमें ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हो। अन्नू रानी ये आपको पता होगा, अभी जेवलिन थ्रो आउट हो गई, नीरज चोपड़ा वैसे आउट हो गए, अविनाश साबले 3000 मीटर के इवेंट में स्टीपल चेस में, अब बचे कौन? पारुल चौधरी, इनको मिला है gold. Next, brand ambassador for cricket, global brand ambassador for cricket world cup 2023, इसका जवाब दो। ये आज का आखिरी सवाल है। Global brand ambassador, option E Pratham, okay, आगे सचिन। नेक्स्ट, देखो इसमें एग्जामिनर कर सकता है, आपको अटका सकता है, बोलो जवाब दो इसका। प्रथम का आया है, ज्योतु का आया है, इन्वेंशन का भी आया है, ठीक है ठीक है। देखो इसका सही जवाब क्या है, जहां पे ग्लोबल की बात आई, ग्लोबल की बात आई तो उसके ब्रांड एम्बेसडर है Sachin Tendulkar, global brand ambassador. अगर बात अगर मैं करूं बीसीसीआई ने आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर बना है, तो ये है SRK. BCCI appoint brand ambassador for ICC cricket world cup. ये ग्लोबल एम्बेसडर ये अपॉइंट किया है आईसीसी ने, ये अपॉइंट किया है बीसीसीआई ने शाहरुख खान को, एसआरके। राहुल द्रविड़ भारत के मेंस क्रिकेट टीम के कोच है, अमोल मुजुमदार महिला वुमन क्रिकेट टीम के कोच है, Ajit Agarkar men's selection cricket team के चेयरमैन है, मेंस सिलेक्शन टीम के चेयरमैन है ये, समझे। वीवीएस लक्ष्मण भारत अभी गया है चाइना में, चाइना में कहाँ पे? हांगझाओ में, क्या खेलने के लिए? क्रिकेट। क्रिकेट में इसके कैप्टन कौन है? ऋतुराज गायकवाड़। वीवीएस लक्ष्मण कौन है? भारत के कोच है, जो टीम भारत की एशियन गेम्स में गई है, है गोल्ड। ये कोच है ओनली फॉर एशियन गेम्स। देखो अभी क्रिकेट की बात है तो ये थोड़ा सा एक फैक्ट आपको पता होना चाहिए, ये टाइमलाइन आपको दैट यू शुड नो। पहले पहला वर्ल्ड कप कब शुरू हुआ था? 1975 में, किसने जीता? वेस्ट इंडीज ने। दूसरा वर्ल्ड कप हुआ था 1979 में, देखो 1979 किसने जीता? वेस्ट इंडीज ने। अगला वर्ल्ड कप हुआ 1983 में, किसने जीता? इंडिया ने। फाइनल में कौन था? वेस्ट इंडीज था। वेस्ट इंडीज एक, इतनी पावरफुल टीम थी, इसको भारत ने हरा दिया था। उसके बाद पहली बार भारत में वर्ल्ड कप हुआ था, कभी? 1987 में भारत में वर्ल्ड कप हुआ था, किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने जीता। उसके बाद 1991 में वर्ल्ड कप हुआ इंग्लैंड में, किसने जीता? ये हुआ तो ऑस्ट्रेलिया में, जीता किसने? पाकिस्तान में। उसके बाद 1996 में वर्ल्ड कप हुआ इंडिया और श्रीलंका में, किसने जीता? श्रीलंका ने। उसके बाद 1999 को वर्ल्ड कप हुआ इंग्लैंड में, किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने। नेक्स्ट 2003 का वर्ल्ड कप हुआ, किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने। 2007 का वर्ल्ड कप हुआ, किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने। 2011 का वर्ल्ड कप हुआ, किसने जीता? इंडिया ने। 2015 का वर्ल्ड कप हुआ, किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने। 2019 का वर्ल्ड कप हुआ, किसने जीता? इंग्लैंड ने। इसमें आपको एक ही बात पता होना चाहिए, मैक्सिमम वर्ल्ड कप किसने जीते हैं? ऑस्ट्रेलिया ने 5 बार जीते हैं। दूसरा, घर में जीतने वाला कौन सा टीम है? इंडिया और इंग्लैंड दोनों टीम है पूरे दुनिया में जिसका इवेंट हुआ था उसी देश में और जीता भी उसी देश ने। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो, तो यहाँ पे हमारा सेशन सुपर फास्ट सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। कैसा लगा सेशन आपका आज का? बोलो। आज, आज थोड़े ज़्यादा सवाल थे इसलिए थोड़ा सा मुझे स्पीड लेना पड़ा, समझे? इसलिए अगर किसी को दिक्कत हुई है तो फिर से वो रिकॉर्डिंग आपके पास रहेगा, फिर से वो रिकॉर्डिंग में देख लेना। कैसा लगा सेशन आपको आज का? ओके ठीक है, चलो फिर बाय बाय, टेक केयर।